नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं धर्मा सनमार्ग आज हम बात करने वाले हैं पीली सर्सों का सर्सों तो आपके घर में होगा सर्सों दो तरका होता है एक होता है बलेक और लाल पन लिया हुआ और दूसरा होता है पीली कलर का तो आज जो हम सर्सों का प्रियोग बताएंगे वो पीले रंगबाले सर्सों से ही आपको करना है देखे धर्म सास्त्रों में माना गया है कि घर में अगर सुगंधित वातावरन आप रखें तो ये सबसे ज़्यादा सुभ और पवित्र माना जाता है निगेटिव एनरजी को दूर करने वाला माना जाता है लेकिन घर में इस्ट देप को परसंद करने के लिए आप धूप दीप तो जलाते होंगे हर कोई अपने अपने धर्म के अनुसार ये जलाता ही जलाता है अब धर्मसास के अनुसार घर का वातावरन स्वक्ष और पवित्र सुगंधित रहना बहुत आवस्यक है तो ऐसे में आज हम आपको एक छोटा सा प्रयोग बताएंगे देखिए अधिकतर आदमी जो लोग हैं साम में जब आप दिया बाती करते हैं तब या तो कपूर जलाते हैं या फिर सर्सों के तेल के दिया में लौंग जलाते हैं लेकिन आज जो हम आपको प्रयोग बताएंगे वो घर के नकायतमक उर्जा को दूर करने के लिए आपको पीली सर्सों का कैसे प्रयोग करें आज यही साजा करेंगे तो नकायतमक सक्तियां अगर जीवन पर हावी हो जाए घर के लोगों पर हावी हो जाए तो जीवन नरक बन जाता है धन की कमी परेसान करती हैं हमेशा ही जीवन में कुछ नो कुछ ऐसी चीजे होती रहती हैं जो आपको तोड़ सी देती है तो ऐसे में पीले सरसू का सिंपल सा परियोग जो आपके जीवन के हर परिसानी को दूर करेगा देखे पीला सरसू जो है तांतरी क्रियाओं में भी यूज होता है और मा बगला मुखी की पूजा में भी पीले सरसू का यूज होता है अब आप सोचेंगे मा, बगला मुखी कौन है ये सत्रूँ को समाप्त करने वाली देवी है मा, बगला मुखी और इनकी अराधना बिसेश तोर पर सत्रूँ से परिसानी होने पर की जाती है अगर ने अराधना करते हैं मा बगला मुखी का नाम भी लेकर परणाम कर लेते हैं तो सत्रू बिरोधी चाहकर भी आपका कुछ बिगार नहीं सकते एक सिंपल सा परियोग करें पीले कपड़े ले ले उसमें थोड़ा सा पीला सरसों लेकर बांध ले लाल धागे मौली धागा के सहारे अब मा बगला मुखी को अर्पित कर दे आपके समस्त इक्षाएं हाथो हाथ पुरी हो जाएगी ये पीला सरसों बहुत चमतकारी है तो मा बगला मुखी को आप पीली सरसों जरूर अर्पित करे ताकि जीवन में कोई परिशानी न रहे और समस्त आपकी इच्छाएं पूरी हो जाए अब हम एक छोटा सा प्रयोग बताएंगे कई बार क्या होता है न जीवन में परिसानी बहुत बढ़ जाती है तब एक नियम बना ले जब साम में आप दिया बाती करते हैं चाहे आप कपूर जलाते हैं या सरसों के तेल का दिया जलाते हैं आप लॉंग मट डालिए कुछ दिन लॉंग की जगह एक चुटकी पीली सरसों डाल दीजिए कपूर के सहारे या आप दिया जो जलाएंगे सरसों के तेल का उसमें अब इसी से पूरे घर में दीपक दिखाईए यकीन मानिए निगेटिव उर्जा सांथ हो है तब आत्रिप्त आत्माएं सांथ हो जाती हैं अब माल लेते हैं आपके घर में छोटे छोटे बच्चे हैं उनको बहुत नजर दोस्त लगती हैं बहुत परिशानियां आती हैं क्या करेंगे जब आपको लगे कि ऐसा कुछ हो रहा है जब आपको लगे कि आप बहुत पर और थोड़ा सा पीली सरसों डाल दे, जब सरसों चटकने लगे तब इसका धुणा को घर में फैलने दे, इसमें बाद जब देखिये हलका सा हो गया है फिर इसको आप निकालने, ठंडा होने दे, एक कागज़ बखे, कागज़ पे रखे इसको ठंडा होने दे, अब इस कागज को लेकर जिसको भी नजर लगा है उसके उपर से तीन बार या साथ बार उल्टा वार ले घर से बाहर फेक दे जो भी वेक्ती पीडित है उसकी पीडाओं में जल्दी ही वो सांथ हो जाएंगे यानि उनकी पीडाओं समाप्त हो जाएंगी नजर दोस्त तांत्री क्रियाओं से मुक्ती मिल जाएगी तो ये परियोग बहुत सिंपल है पीली सरसूं का परियोग बहुत तरीके से किये जाते है कई बार क्या होता है राहू जीवन में बहुत परिसान करता है और जब राहू परिसान करेगा न तो जीवन में आकस्मिक समस्याएं आती हैं, आकस्मिक बाधाएं आती हैं, और जीवन में जैसे लगेगा सब कुछ खो रहा है, क्या करेंगे, बहुत सिंपल प्रियोग है, जब राहु परेसान करें, तब राहु के नच्छतर में ही प्रियोग करेंगे, अब राहु का नच् नच्छत्र राहु के हैं जब यह नच्छत्र आएं चाहिए वो किसी भी दिन आए उस दिन यह प्रयोग करना है थोड़ा सा पीला सरसो अपने हाथ में लेकर अपने उपर से साथ बार वार ले अब वार कर इसको कहीं भी बहते वे नदी में प्रवाहित कर दें जो पानी बह है अमाल लेते हैं आपके आसपास बहतावा नदी नहीं है तब तब ऐसे में किसी पीपल के नीचे रख दें ऐसा करने किसमें कोई रोके नहीं देखे नहीं टोके नहीं इस बात का ध्यान रखिएगा आप यकीन मानिए राहु समस्या कभी नहीं देगा जो जीवन में आकस समस्याएं बाधाएं हैं वो समाप्त हो जाएंगी एक सिंपल सप्रियोग ये भी होता है कभी कभी क्या होता है आप कभी कभी घर में कोई सुमंगल कारे करते हैं अचानक से बाधाएं आ जाती है या लंबे समय से आपके घर में कोई सुमंगल कारे हो ही नहीं रहे लंबे स क्पड़ा चलिए क्सक्यणी जरएंगेजरे ऊजक्स मेड़ा अभी चलेगा अब थोड़ी सी पीज़ घंच्व स के आप पौटली बना ले और आकर अपने घर के पुजा स्थान पे रख दे घर के सभीत कस्ट दोस बाधाएं पिलाएं दूर होंगी घर में सुमंगल कारे होने लगेंगे साधी बिवा भी होगा संतान प्राप्ती भी होगी घर में पुजा पाट भी होगा आप लोग तिर्थियात्रा भी करेंगे ये जो प्रियोग है ये आपके घर में आने वाली जो खुसिया उसको रोकने में किसी को साहईदा नहीं करेगी बलकि उसको दूर भगाएगी कि आपके घर में जो खुसिया आनी है उसको आने दीजिए तो आज हम आपके साथ बहुत सिंपल सिंपल परियोग कर रहे हैं ये चीजे आपके जीवन में बहुत माइने रखेगी अगर आप ये छोटा छोटा परियोग कर लेते हैं तो अगर जीवन में ज़्यादा परिसानी हो तब किसी भी सनिवार के दिन सुबा सुबा स्नान बेगर करके अपने पूजा घर में बैठ जाईएगा और थोड़ा सा पीला सरसो एक दीपक जलाकर उसमें डाल दें ओम बगलाए नमः ओम बगलाए नमः कर जब कीजिए सांती मिलेगी अगर छोटे बच्चे को नजर लग गई हो तो अपने हाथ में थोड़ा सा पीला सरसो लेके और उसके सर से वार कर आग में जला दे हो तब एक छोटा सा काम करें नियमीत रूप से जब आप दिया बाती करते हैं सामकिस में अपने घर में दूब दीप दिखाते हैं उस समय आप दीपक में एक चुटकी या फिर दो चार दाने के पीली सरसों के डाल कर और फूर फिर आप पूरे घर में दिखाएं इससे क्या होगा जो भी ओत्रिक तात्माय हैं जो भी आपके घर में वास्तू दोस है जो परेसानी है तंदर क्रिया है वो नस्ट हो जाएगी करके देखें आप चाहें तो सरसों के साथ थोड़ा सा नमक जड़ा सा एक चुटकी और इसके साथ ही तीन साबूत सुखी वी लाल मिर्च भी ले सकते हैं और इसको आप कहीं भी बालकनी में छट पे कहीं भी आउट मतलब घर से बाहर निकल गए या आपनी कीचन में करेंगे तो आप विवस्था कर ले नहीं तो मिर्ची का गंद अंदर आ जाएगा तो आपको इसको जला लेना है आप देखिएगा बच्चे को दुवारा नजर नहीं लगेगी क्योंकि जैसे ही आप उनके उपर से उतार कर जला देते हैं वैसे ही जीवन की मुस्खिलें बहुत हद तक क्योंकि ये देखिए निगेटिविटी को समाप करने के लिए सर्सों और काली मिर्च दो चीज सबसे ज़्यादा परियोग किये जाते हैं अगर गरहों की पीडाएं ज़्यादा परिसान करें आपको लग रहा है कि तमाम गरह आपके बिपरी धारा में चल रहा हैं मंदिर जाएं वहां पर हर्मान जी के मंदिर में जाकर पैरों का सिंदूर थोड़ा से लेकर इस कपड़े पर लगा लगा लें अब इसका पोटली बनाकर अपने घर के पुजास्थान पर रख दें हर तरह के दोसों से संकटों से आपकी मुक्ति मिलेगी आपको और रोज साम के समय जवाब दिया बाती करते हैं तो दीपक में एक चुटकी पीली सरसों डाल दीजिएगा तमाम तरह के तंत्र मंत्र निगेटिव एनरजी सब दूर हो जाएंग और जीवन में खुसी आएंगी क्योंकि ये पीली सरसों आपको रक्षा कबस देता है और पुजा पाट करते समय भी घर के चारों और पीली सरसों बिखेर दें तो कोई निगेटिव एनरजी रुकावट नहीं डालेगी धन्यवाद